नमस्कार साथियों, राम राम सबने। भाई, समाज के अंदर इतनी कुरीति फैली हुई है और उन्हीं में से एक कुरीति है दहेज प्रथा। पिछले दिनों बहुत सारे मुद्दे उठे और उनके ऊपर हम सब बोले, आप बोले और उस मुद्दे पर बोलने के बाद मैं कहूँगी एक तरीके से उस मुद्दे को ट्रेंडिंग में लेकर के आए और फिर उसी आधार पर एसआई की गिरफ्तारी हुई। मैं बात कर रही हूँ अकोदा महेंद्रगढ़ में हुए मामले की। गिरफ्तारी होने के बाद जिस तरीके से जमानत मिली, तो उस जमानत पर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। लेकिन उससे पहले मैं, जमानत तो उनको मिल गई, लेकिन एक छोटी सी बात आप सभी को कहना चाहूँगी। जमानत मिलने से आ, सज़ा देना तो कानून का काम है, लेकिन आप सभी लोगों ने मिल करके, हम सब ने मिल करके दहेज के लोभियों की, जो एक तरीके से मैं कहूँगी सोशल नेटवर्किंग नेटवर्किंग के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, साइट्स के माध्यम से आप लोगों ने जो इस मुद्दे को उठाया, वो जो सज़ा आप लोगों ने दी, उस सज़ा को मैं कहूँगी कि उस सज़ा जन जन के आदमी में ये हुआ कि देखो कितना लालची आदमी है। वो सज़ा मेरे ख्याल से सबसे बड़ी सज़ा है और कानूनी सज़ा हम कानून के ऊपर छोड़ते हैं, छानबीन हम कानून के ऊपर छोड़ते हैं। कानून के इस रवैये पर अपनी जो राय है वो प्लीज़ आप ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।